नमस्कार, मैं हूं Manmohan Bhatt. विपक्ष के बाद सत्ताधारी पार्टी ने भी उत्तराखंड पुलिस की कार्यप्रणाली पर सवाल खड़े कर दिए हैं। यह बहुत महत्वपूर्ण बात है। 8 और 9 फरवरी को पुलिस ने ऐसा क्या किया कि बीजेपी बैकफुट पर आ गई, सरकार को बैकफुट पर आना पड़ा, बेरोजगार युवक संगठनों की बातों को सरकार को मानना पड़ा। उत्तराखंड पुलिस विपक्ष के निशाने पर तो थी ही, लेकिन अब सत्ता पक्ष के प्रदेश अध्यक्ष यानी भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष Mahendra Prasad bhatt ने भी पुलिस की कार्यप्रणाली पर सवाल उठाए हैं और इस पूरे प्रकरण की जांच की मांग की है। वैसे संगठन और सरकार हमेशा ही संपर्क में रहते हैं, विचार विमर्श उनमें होता रहता है, क्योंकि एक सरकार का नेतृत्व करते हैं वो होते हैं मुख्यमंत्री और एक होते हैं संगठन के मुखिया जो हैं Mahendra Prasad bhatt. चुनावों में जब जाया जाएगा सरकार की उपलब्धियों को लेकर तो संगठन को बहुत सारी चीजें फेस करनी पड़ती हैं। बेरोजगार युवकों पर क्यों lathicharge करना पड़ा? बेरोजगार युवकों को 8 फरवरी की रात को, बुधवार की रात को क्यों जबरन गांधी पार्क से हटाया गया? उसके बाद 9 फरवरी को जो आंदोलन छात्रों का चल रहा था, बेरोजगार युवक संगठनों का चल रहा था, उसमें कैसे पत्थरबाजी हो गई, कैसे lathicharge हो गया, कौन-कौन लोग इसमें शामिल हैं और पुलिस की क्या भूमिका संदेह के घेरे में है, इस बात को लेकर लगातार विपक्ष तो सवाल उठा ही रहा था। अब Mahendra Prasad bhatt ने भी पुलिस के ऊपर निशाना साधकर बची खुची कसर को भी पूरा कर दिया और सरकार ने एक जिम्मेदार अधिकारी को जांच करने के लिए तैयार कर लिया है। मजिस्ट्रियल जांच के आदेश पहले ही दिन दे दिए गए थे, लेकिन एक संदेह था कि मजिस्ट्रियल जांच में अगर एसडीएम या एडीएम स्तर का कोई अधिकारी जांच करेगा तो वो कैसे एसएसपी की भूमिका की जांच करेगा, कैसे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट की भूमिका की जांच करेगा। लेकिन सरकार ने बहुत सोच समझकर गढ़वाल के कमिश्नर सुशील कुमार को जांच का जिम्मा सौंपा है। यानी एसएसपी से भी ऊपर रैंक के अधिकारी हैं और डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट से भी वो ऊपर रैंक के अधिकारी हैं, और इन दोनों की भूमिका पर अगर कोई सवाल उठ रहा होगा, इनसे कोई बातचीत, सवाल जवाब सुशील कुमार को करने होंगे तो वो कर सकते हैं। और ऐसा माना जा रहा है कि ये एक औपचारिकता है, देहरादून के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट और एसएसपी के पर कतरने की, उनके दायित्वों में बदलाव लाने की। क्योंकि अगर प्रदेश संगठन सत्ताधारी दल का सवाल उठाता है और किसी कार्रवाई पर भारतीय जनता पार्टी को बैकफुट पर आना पड़ रहा है तो किसी के ऊपर तो ठीकरा फोड़ना ही पड़ेगा। इस पूरे घटनाक्रम की जिम्मेदारी किसी के ऊपर तो डालनी ही पड़ेगी, बलि का बकरा किसी को तो बनाना ही पड़ेगा। अब वो कौन होगा ये देखना काफी महत्वपूर्ण है। सुशील कुमार जल्दी ही अपनी रिपोर्ट मुख्यमंत्री को सौंप देंगे और उसके बाद बहुत कुछ जिले के प्रशासनिक स्तर पर बदल जाएगा। युवकों को अपने पक्ष में करने के लिए सरकार पूरी कोशिश करेगी और अपना पल्ला झाड़ने की कोशिश करेगी। जो पूरी कार्रवाई हुई है उसके लिए जिम्मेदार जिला और पुलिस प्रशासन को ही ठहराने की तैयारी हो सकती है। साथियों, अभी के लिए फिलहाल इतना ही। अगली रिपोर्ट में फिर मुलाकात होगी, तब तक इजाजत दीजिए। नमस्कार।